यहाँ पर मिस्लेनियस एक्जामपल देखेंगे एक्जामपल नमबर आपका यह है 12 है न्यू बुक में यह एक्जामपल नमबर 1 है ठीक है आपको फाइंड करना है एरिया आप दे रिजन बाउंडेड भाइ दी लाइन युगल युगल तो 3 x फॉसटो नहींटू ऩि एक्जामपल नमबर दीक है ध्यान देए लाइन फॉस्टो 3 थि क्षामपन करना इस लाइन को ड्रा करेंगे तो लाइन आपकी ये बनेगी ये देखो हम बना रहे हैं फेगर में बना हुआ है ये लाइन जो है ये y is equal to 3x plus 2 है y is equal to 3x plus 2 ठीक आपकी लाइन x-axis को point a पर कट कर रहे है point a पर और इस point का जो coordinate बनेगा minus 2,3 minus 2 upon 3,0 बनेगा यही बात यहाँ पर लिखा गया है the line y is equal to 3x plus 2 meets x-axis x is equal to minus 2 upon 3 अब minus 2 upon 3 के पहले आप देखो and its graph the line graph lies below the x-axis ठीक यह जो point a के पहले आपका जो graph है x-axis के नीचे है किस interval में? minus 1 to minus 1 to 2 upon 3 minus 1 से minus 2 upon 3 के बीच में ठीक है यहाँ से लेकर यहाँ तक तो यहाँ पर x-axis के नीचे है ठीक और minus 2 upon 3 से लेकर 1 तक above x-axis x-axis के उपर है ठीक है फार x belongs to minus 2 upon 3 to 1 ठीक है इसी लिए आपका जो integral है वह लिखा जाएगा minus 1 से minus 2 upon 3 तक फिर minus 2 upon 3 से 1 तक ठीक आपको minus 1 से लेकर 1 तक ही रहना है इसी के बीच में minus 1 से plus 1 के बीच में ही रहना है ठीक है इसलिए minus 1 से minus 2 upon 3 तक जाएँगे पहले फिर minus 2 upon 3 से 1 तक इसके बीच ठीक इसको integrate कर लेंगे dx इसको भी integrate करेंगे dx बीच में लगाएँगे plus यहाँ function क्या आएगा y यहाँ function आएगा y y है क्या y आपका 3x plus 2 है तो y के position पर 3x plus 2 रखना है ठीक है 3x plus 2 यहाँ पर भी 3x plus 2 minus 1 से minus 2 upon 3 के बीच में आपका curve एक्सेस के नीचे है इसलिए इसका इंटेग्रल माइनस में आएगा तो इसको आप mod लगा कर प्लस कर लेंगे ठीक है यही बात यहाँ लिखी गई है ठीक है तो area आपक कौन कौन से लिया जाएगा A C B A area of the region A C B A देखो A C B A और फिर आपका area of the region A D E A A से चलेंगे A D E A ठीक है और यही इसका इंटेग्रल आप आपका जाएगा फिर से इविलिएट कर लेंगे इंटेग्रल को यह इंटेग्रल आएगा इसका इंटेग्रल यह आएगा इविलिएट कर लेंगे थर्टीन पांथ्री आंसर आजाएगा ठीक ऐसे ही example 13 देखो आपका कर y जुकल टू का सक्स है between x जुकल टू 0 से 2 पाई का सक्स आपका यह x जुकल टू 0 की लाइन है यह X is equal to 2 Pi की लाइन है, इसी के बीच में आपको रहना है, इसके बीच में आपका जो एक कर्व है, यह देखो कर्व है, ठीक है, यह देखो कर्व है, यह X को दो पॉइंट पर कट कर रहा है, एक B और D पर, बीच मतलब Pi अपान टू पर, इसलिए आपका इंटेग्रल 0 से पहले Pi अपान टू तक, D X, फिर Pi अपान टू से 3 Pi अपान टू तक, फिर, फिर उसके बाद 3 Pi अपान टू से 2 Pi अपान टू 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 अपान टू टू पान टू टू तक, D X, D X, इन सब को आपके समें क्यार करेंगे, एड कराएंगे, यहाँ Y आएगा, यहाँ भी Y आएगा, वहाँ Y आएगा, Y का मतलब का सक्स, यही चीज़ यहाँ लिखी गई है, ध्यान देना, Pi बाइटू से 3 Pi बाइटू को बीच में आपका कर्व जो है, एक्सरेशिस के नीचे है, इसलिए इसको मौड में लिखना जरूरी है, इसलिए हम मौड लगाया गया है, कि इवल्वेट कर लेंगे इंटिग्रल को, और फिर देखेंगे, आंसर 4 आएगा,